आचार्य श्री नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। मैं धीरज जैन कासलीवाल, महामंत्री कंडेवाल पंचायत। मेरा प्रश्न ये है आचार्य श्री, जो हमारे पुरातन मंदिर हैं वहाँ मैं जाता हूँ, उनकी दर्शन करते ही, प्रतिमा को देखते ही ऐसी आभा प्रकट होती है उनमें आती है कि भाव ही विभोर हो जाते हैं। लेकिन नवीनतम मंदिर जो बन रहे हैं उनके अंदर मैं जाता हूँ तो वहाँ वो चीज़ नहीं आ पाती जो वहाँ आती है। तो ऐसा क्यों, क्या कारण होता है उसका?
प्राचीन मंदिर में स्थित प्राचीन प्रतिमाओं के दर्शन। सच बात है कि जो पुरानी प्रतिमाएं हो जाती हैं उनमें एक प्रकार की बहुत बड़ी ऊर्जा प्रकट होती है और उस ऊर्जा के प्रभाव से व्यक्ति बहुत आकर्षित होता है, उसके भाव जुड़ते हैं और जब भाव जुड़ते हैं तो जीवन में अनेक चमत्कार भी दिखाई देते हैं। जितनी प्राचीन प्रतिमा होती जाती है उतनी ही आश्चर्यकारी होती जाती है। जैसे कि कोई चीज़ जितनी पुरानी होती जाती है उतना ही उसमें जो है स्वाद आदि बढ़ते जाता है। ऐसे ही भगवान की जितना भी प्राचीन मंदिर हो वहाँ पे देवी देवताओं का आवागमन, आना जाना आदि अनेक प्रकार की और वहाँ की वर्गणाएँ, सकारात्मक ऊर्जाएं, ये सब जो है संचय होती हैं, जिससे कोई भी व्यक्ति प्राचीन क्षेत्र पर प्राचीन मंदिर या प्राचीन प्रतिमाओं के दर्शन करने जाता है तो उसको एक आ, एक अनुभूति होती है, बहुत बड़ी अनुभूति होती है। और दूसरी बात, पहले जो मंदिर बने हैं या प्रतिमाएं बनी हुई हैं वो बहुत ही बड़े भावों से बनाई गई हैं, बहुत ही निर्मल भावों से, न्याय नीति से कमाए हुए धन से। और पहले के जो विद्वान थे, निर्लोभी विद्वान, शुद्ध आचरण करने वाले, अवक्ष का सेवन करने वाले नहीं। आज के प्रतिष्ठाचार जो हैं अनेकों देखे जाते हैं, अवक्ष का सेवन भी करते हैं, रात्रि भोजन भी करते हैं, व्यसन भी करते हैं और वही प्रतिमाओं का प्रतिष्ठा भी कराते हैं। तो फिर प्रतिमाओं में किस प्रकार से भाव शुद्ध आ पाएंगे, आप सोचिए। वह क्या चमत्कार होगा प्रतिष्ठा का। पहले के विद्वान व्रती जैसे रहते थे, अवक्ष का सेवन और निर्लोभपना। आजकल तो पंडित जी जो होते हैं हर बात में पैसे, हर बात में पैसे, और इतना ज़्यादा लोभ भरा होता है उनका कि इंद्रों से किस प्रकार से हम पैसे निकाल लें। अभी एक विद्वान है, उन्होंने एक गुरुकुल बनाया होगा, हर मंदिर में, हर प्रतिष्ठा पाठ में जाकर के वहाँ पर बहुत कलेक्शन करते हैं। उनको कलेक्शन करना ही आता है, इंद्रों से किसी प्रकार से पैसा निकालना, तो ये क्या है? उनका उद्देश्य पैसा निकालना है, ना कि तुम्हारा panchkalyanak कराना है, ना कि प्रतिमाओं से उन्हें कोई लेना देना है। जब ऐसी स्थिति रहेगी तो आज की जो नवीन प्रतिमाएं हैं उनके माध्यम से कैसे असह्य लोगों के जीवन में आएगा, कैसे वो आकर्षण आएगा, कैसे वो ऊर्जा आएगी। इसलिए कहते हैं कि प्राचीन मंदिरों के दर्शन, उनका जीर्णोद्धार हमें अपने जीवन में कराना चाहिए, दर्शन करना चाहिए, बहुत लाभ की प्राप्ति होती है। और नवीन मंदिर यदि बने तो निर्लोभता के साथ और सही प्रतिष्ठाचार, जिसके अंदर लोभ ना हो, धन इकट्ठे संग्रह करने का भाव ना हो, और जो शुद्धता से कार्यक्रम कराए उससे कराइए तो उनमें भी अस्य आदि हो सकता है। तो प्राचीन प्रतिमा के दर्शन का चमत्कार ही कुछ अलग है।
मेरे परम पूज्य प्रज्ञा आचार्य प्रज्ञा सागर जी महाराज जी के चरणों में सत सत नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। महाराज श्री, मैं शालीमार गार्डन से आई हूँ और मेरा शंका है कि सूक्ष्म निगोदिया जीव कहाँ कहाँ होते हैं।
सूक्ष्म निगोदिया जीव, देखिए सूक्ष्म निगोदिया जीव जो है, जो किसी को रोकता नहीं है और किसी से रुकता नहीं है, वह सूक्ष्म निगोदिया जीव होता है। और वह जीव जो है पूरे तीनों लोकों में ठसाठस भरा होता है। जो स्थूल निगोदिया है उसके तो स्थान निश्चित हैं कि वो हर जगह नहीं पाया जा सकता। जैसे क्या बोलते हैं कि देवगति है, अब स्वर्ग लोक आदि हैं तो वहाँ नहीं होंगे, ठीक है ना। लेकिन जो सूक्ष्म निगोदिया जो जीव है वो हर स्थान पर हो सकता है और होता ही है। पूरे ठसाठस भरे हैं। आचार्यों ने लिखा जैसे तिल में तेल भरा होता है, ऐसे ही सूक्ष्म निगोदिया जीव होते हैं। और यह जो जीव है एक श्वास में अठारह बार जन्म करते हैं, अठारह बार मरण करते हैं, उसकी वेदना को सहन करते हैं, उसकी पीड़ा को सहन करते हैं। तो ऐसे सूक्ष्म निगोदिया जो जीव हैं, जो यहाँ पर अपन पढ़ते हैं शास्त्रों में कि नीचे सातवीं पृथ्वी के नीचे कलकल पृथ्वी है, वहाँ पर भी ऐसे बहुत जीव पाए जाते हैं। एक स्थान निश्चित किया है, वैसे तो तीन लोकों में होते हैं और वो किसी को बाधा भी नहीं पहुंचाते हैं। हाँ, संक्लेश परिणामों के कारण उनका अकाल मरण भी संभव आदि हुआ करता है। ऐसे सूक्ष्म निगोदिया जीव जो हैं, कितने बार हम सब लोग बन चुके हैं अपने ही कारण, अपनी इंद्रियों का दुरुपयोग करने के कारण। हम इंद्रियों का दुरुपयोग करते हैं, पाप करते हैं, तो ऐसे पर्याय में जन्म ले लिया करते हैं।
आचार्य श्री जी नमस्तु। आचार्य श्री मेरा प्रश्न यह है कि एक ज्ञानी व्यक्ति की आयु में मृत्यु हुई है, ये सही है या गलत है?
अल्प आयु में मरण, और अल्प आयु में मरण किसी धर्मात्मा का हो, धर्मात्मा का मतलब है कि जिसकी आत्मा धर्म से ओतप्रोत हो, ऐसे धर्मात्मा जो स्वाध्याय करता हो, कराता हो, विद्वान। लेकिन विद्वानों की जो गति है वो तभी अच्छी हो पाएगी कि ज्ञान के साथ साथ जब उनका आचरण भी शुद्ध हो। वर्तमान में देखा क्या जा रहा है कि लोग विद्वान तैयार कर रहे हैं, आचरणवान तैयार नहीं कर पा रहे हैं। हमें कोई भी विद्वान प्रतिमाधारी नहीं मिलता है, अनुव्रती नहीं मिलता है, एक आधा छोड़ करके। सभी विद्वान बन जाते हैं और प्रतिमाएं उनके पास नहीं होती हैं, शुद्ध आचरण नहीं होता है और उनका मरण आदि हो जाता है। बहुत बार हमने देखा प्रकांड विद्वान हैं, बहुत नॉलेज है, बहुत स्वाध्याय कर लिया है, लेकिन अचानक उनका अकस्मात मरण हुआ, हृदयघात से, ब्रेन हेमरेज से आदि अनेक प्रकार की बीमारियां हो सकती हैं, उनसे उनका मरण हो जाता है। तो मैं कभी-कभी सोचता हूँ कि इतना ज्ञान सब कुछ होने के बाद भी इनका मरण सम्यक क्यों नहीं होता है? क्यों सम्यक मरण नहीं होता है? क्यों गुरुओं के सानिध्य में मरण नहीं होता है? क्यों व्रती बन के नहीं होता है? क्यों महाव्रती बन के नहीं होता है? तो इसका अर्थ यही होता है कि जो वस्त्र पहने पहने ज्ञान बांटने लग जाता है, वो फिर अपने को ज्ञानी मानने लग जाता है। वो मुनियों की कदर नहीं करता, ना ही मुनि धर्म के प्रति उसके अंदर रुचि होती है, ना ही वो मुनि बनना चाहता है, ना धर्म मार्ग में चलना चाहता है। जब उसके मुनि के प्रति रुचि नहीं होती है, मुनि बनने का भाव नहीं होता है, मात्र वो ज्ञान बांट लिया, अब ज्ञान करने के बाद उसे बांटने में लगे हुए, पर कल्याण, पूरा समय पर कल्याण, सौ कल्याण में उनका आचरण के लिए कोई भी वो नहीं रहता है। तो अपना कल्याण करते नहीं हैं, दूसरे कल्याण के लिए सोचते हैं, विचारते हैं, लेखन करते हैं, लिखते हैं, पढ़ते हैं, ये सब करते हैं। ऐसे लोगों का ज्ञान जो है अपने कल्याण में कारण नहीं बनता है, इसलिए इनका मरण भी जो है अच्छा नहीं होता है। और फिर शास्त्र की गद्दी में बैठ करके मुनियों की निंदा करते हैं ये लोग, मुनियों की निंदा करते हैं, मुनियों की बुराई करते हैं, अपना आचरण पालन करते नहीं है और जो कर रहे हैं उनके प्रति दोषारोपण निकालते रहते हैं। इसलिए ऐसे पाप कर्म के कारण इनकी असमाधि होती है और अल्प आयु में ही मरण आदि हो जाता है, अकाल मरण हो जाता है, दुर्गति आदि हो जाया करती है।
इस कार्यक्रम के पुण्यार्जक थे।